Hello students, I am Divya Kashyap from iWiz Education. As you all know that I am your chemistry expert and we are doing solutions. तो देखिए प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको वेपर प्रेशर और उसके फैक्टर्स हमने डिस्कस किए थे। तो यहाँ पे हम लिक्विड एंड लिक्विड solutions में वेपर प्रेशर वाली प्रॉपर्टी को पढ़ेंगे। तो देखिए लिक्विड और लिक्विड मैंने आपको बताया वॉलेटाइल होते हैं और दोनों ही लिक्विड्स, अगर सपोज आप एक सॉल्यूशन ले लेते हो, एक एग्जांपल लेते हैं, लेट्स से मेरे पास एक सॉल्यूशन है ए और एक सॉल्यूशन है मेरे पास बी, ठीक है। तो यहाँ पे एक कंटेनर में मैंने ए सॉल्यूशन ले लिया और एक कंटेनर में मेरे पास है सॉल्यूशन बी, ठीक है। तो हमें पता है कि जो लिक्विड्स हैं उनकी प्रॉपर्टी होती है कि वो प्रेशर एक्सर्ट करते हैं, they all exert vapour pressure. So let's say यहाँ पे ये A component vapour pressure exert करता है P not A. P not मैंने इसके लिए इसलिए लिया है क्योंकि इसमें कुछ और मिक्स नहीं है, इस, इस कंटेनर के अंदर सिर्फ ए कंपोनेंट ही है हमारे पास, तो मतलब ये प्योर कंपोनेंट, मतलब pure partial pressure of component A है, ठीक है। अब दूसरा कंपोनेंट है बी, यहाँ पे सिर्फ बी है, तो इस कंटेनर के अंदर पूरे का पूरा प्रेशर बी की वजह से होगा, तो इसको मैं ले लेती हूँ P naught B, that is the vapour pressure of B when it is present alone, मतलब वो प्योर कंपोनेंट है, ठीक है। अब मैं इन दोनों को मिक्स कर देती हूँ, अब मैं इन दोनों को आपस में मिक्स कर देती हूँ। लेट्स से इसको हम अलग कलर का बना लेते हैं ताकि हम इसको इजीली मेक आउट कर पाएंगे कि हमने इसको मिक्स कर दिया, आपको याद रहेगा फिर हमेशा, ठीक है। तो अब हमने इन दोनों को मिक्स कर दिया, ठीक है। तो ये आ गया आपके पास सॉल्यूशन, ठीक है। तो लेट्स से इस सॉल्यूशन को हम लिख देते हैं पी एस, और इस सॉल्यूशन के लिए हम, अंदर हमने डाला है कंपोनेंट ए और कंपोनेंट बी, ठीक है। अब यहाँ पे इस, इस सॉल्यूशन का प्रेशर क्या होगा वो हमें कैसे पता लगेगा? तो इस प्रेशर को जानने के लिए एक फ्रेंच साइंटिस्ट थे जिन्होंने हमें एक लॉ दिया, Raoult's law. We have Raoult's law. ये लॉ हमें ये बताता है कि अगर आप दो लिक्विड्स को मिक्स करके सॉल्यूशन बना देते हो, ठीक है, तो ये जो सॉल्यूशन है इस सॉल्यूशन के अंदर ए का प्रेशर और बी का प्रेशर हमें कैसे पता लगेगा, ये एक्सप्लेन करने के लिए ये लॉ दिया गया। तो ये लॉ हमें ये कहता है कि कभी भी अगर आप किसी प्योर कंपोनेंट को सॉल्यूशन में मिला रहे हो, जैसे ए को मिलाया बी को मिलाया, तो यहाँ पे जो ए का प्रेशर होगा, मतलब सॉल्यूशन के अंदर जो ए का प्रेशर होगा वो किसके इक्वल होगा, जितना उसका मोल फ्रैक्शन है इनटू उसका जो प्रेशर होता है जब वो अकेला प्रेजेंट होता है। यहाँ तो सॉल्यूशन फॉर्म में है ना, तो मतलब जो सॉल्यूशन के अंदर ए का प्रेशर होगा that will be equal to its mole fraction, कि यहाँ पे हमने एक्स ए के मोल्स कितने लिए इनटू जो इसका पार्शियल प्रेशर है वेपर प्रेशर, जबकि ये अकेला प्रेजेंट होता है एज अ प्योर कंपोनेंट। तो यही लॉ हमें ये बताता है, ठीक है। तो सिमिलरली बी का अगर मैं प्रेशर देखूं तो बी का प्रेशर क्या होगा मेरे पास, उसके मोल्स इनटू उसका जो पार्शियल प्रेशर है, जबकि वो as a pure component present होता है। So this is given by Raoult's law. देखिए तो Raoult's Law का स्टेटमेंट देखते हैं पहले हम, फिर इसको आगे कंप्लीट करते हैं। रेऑल्ट हमें कहता है कि at a given temperature for a solution of two volatile liquids, आपके पास दो वॉलेटाइल लिक्विड्स हैं, उनका सॉल्यूशन है, तो उसके लिए अगर हम वेपर प्रेशर देखना चाहें ईच कंपोनेंट का कि इस सॉल्यूशन में ए का वेपर प्रेशर क्या है, बी का वेपर प्रेशर क्या है, तो इस लॉ से हम देख सकते हैं। तो वो हमें ये बताते हैं कि vapour pressure of each component is equal to the product of its mole fraction, जैसे कि मैंने आपको बताया ये हो गया आपके पास product, and its vapour pressure when it is present alone as a pure component. आपको पता है जो प्योर प्रेशर्स है वो यही है, है ना, उनको हमने पी नॉट ले लिया है। So that is equal to X A into P naught A और दूसरा X B is equal to P naught B. So this is given by, given by Raoult's law. अब सॉल्यूशन का प्रेशर क्या होगा वो हमें कैसे पता लगता है? आपने पढ़ रखा है Dalton's law of partial pressure, आप पढ़ के आए हो प्लस वन के अंदर, Dalton's law of partial pressure. Dalton's law of partial pressure ये बताता है कि अगर आप किसी सिस्टम के अंदर बहुत सारे कंपोनेंट्स डाल देते हो, ठीक है, तो जो टोटल वहां पे प्रेशर होता है that is equal to the sum of the individual pressure exerted by the number of components जो कि उसके अंदर प्रेजेंट है। अब इस सॉल्यूशन के अंदर तो दो ही कंपोनेंट है, तो जो सॉल्यूशन का प्रेशर होगा उसमें इक्वल कंट्रीब्यूशन रहेगा जो ए का प्रेशर है और जो बी का प्रेशर है। अब पी ए और बी बी हम सॉल्व कर चुके हैं, हमें Raoult's Law से इनकी वैल्यू पता है, तो हम यहाँ पुट कर देते हैं। तो मतलब सॉल्यूशन का प्रेशर हम दे सकते हैं ऐसे P naught A into X A plus P naught B into X B, इसी के इक्वल हुआ ना, इसी के इक्वल हुआ। So this is what, uh, like this is the derivation from which you can actually calculate the pressure of the solution when the two volatile liquids are mixed together. अब अगर इसी एक्सप्रेशन को मुझे एक ही, आ, आपके कंपोनेंट की टर्म्स में बताना है तो मुझे पता है कि मोल फ्रैक्शन में जितने भी, अ, कंपोनेंट्स का मोल फ्रैक्शन ले लो उसका सम किसकी इक्वल होता है, वन के। तो यहाँ पे अगर मैं एक्स ए के टर्म्स में या एक्स बी के टर्म्स में लेना चाहती हूँ तो यहाँ पे मैं एक्स ए को लिख सकती हूँ as one by one minus X B. तो यहाँ पे अगर हमें एक ही किसी, किसी एक ही कंपोनेंट की टर्म में बताना है तो यहाँ पे हम उसकी वैल्यू ले सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ एक्स ए की वैल्यू ली है, मैं इसको एक्स बी की टर्म्स में ही बताना चाह रही हूँ।
तो ये हमारे पास फॉर्मूला इस तरीके से भी एक्सप्रेशन बन जाता है। ठीक है, तो आपको पता लग गया that what is Raoult's law, ये हमें क्यों बताया गया। I think you got it कि Raoult's Law आपको दिया गया कि जब दो वॉलेटाइल लिक्विड्स को हम मिक्स करते हैं तो वहां पे जो प्रेशर होता है किसी भी कंपोनेंट का वो किसके इक्वल होता है, उसके mole fraction into its partial pressure जो वो एक्सर्ट करेगा जब वो एज अ प्योर कंपोनेंट अकेला प्रेजेंट है। ठीक है, फिर उसके बाद हमने Dalton's law of partial pressure लगाकर हमने हम, हमारे पास ये पूरा एक्सप्रेशन आ गया कि, कि हम कैसे फाइंड कर सकते हैं कि अगर हमने दो कंपोनेंट्स को मिक्स कर दिया तो सॉल्यूशन का प्रेशर क्या रहेगा। ठीक है, अब इसी चीज़ को आप ग्राफिकली भी एक्सप्लेन कर सकते हो। देखिए ग्राफिकली आप कैसे एक्सप्लेन कर सकते हो। लेट्स से हम यहाँ पे ग्राफ बनाते हैं, इसी को हम प्रूव करते हैं जो हमने पढ़ा Raoult's Law से। लेट्स से यहाँ पे मैं ले रही हूँ कि भी इस पॉइंट पे मेरे पास एक्स ए, मतलब दो कंपोनेंट्स हमने मिक्स किए A and B, X A का मोल फ्रैक्शन है वन और एक्स बी के मोल्स मेरे पास नहीं है, ज़ीरो है। तो इसका मतलब यहाँ पे जो भी प्रेशर होगा वो क्या होगा, प्योर प्रेशर होगा, है ना, और ए की वजह से होगा। तो इस पॉइंट को मैं पी नॉट ए कर सकती हूँ। सिमिलरली यहाँ पे मैं मोल फ्रैक्शन ले रही हूँ, लेट्स से एक्स बी के मोल्स मेरे पास हैं लेकिन एक्स ए के मोल्स मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है। तो इसका मतलब ये as a pure component present है और जो भी प्रेशर होगा that will all, that is only due to B. तो यहाँ पे हम मार्क कर लेते हैं, लेट्स से इसका प्रेशर ये, किसी का भी बड़ा ज़्यादा कम आप प्रेशर बना सकते हो ग्राफ बनाने के लिए। अब जब मैं इस पॉइंट से इस पॉइंट पे मूव करती हूँ तो मैं देख रही हूँ कि ए के मोल्स वन से ज़ीरो हो रहे हैं और बी के मोल्स ज़ीरो से वन हो रहे हैं, है ना। तो इसका मतलब जब मैं यहाँ से यहाँ मूव कर रही हूँ तो प्रेशर किसकी वजह से हो रहा है, बी कंपोनेंट की वजह से हो रहा है। तो यहाँ पे मैं इसको इससे ज्वाइन कर देती हूँ। अब ऐसे ही जब मैं यहाँ से यहाँ मूव कर रही हूँ तो बी यहाँ पे मोल फ्रैक्शन वन है और ए नहीं है हमारे पास, लेकिन यहाँ से यहाँ बी का ज़ीरो में हो रहा है कन्वर्ट और ए का मोल फ्रैक्शन बढ़ रहा है। तो इसका मतलब जैसे जैसे हम यहाँ से यहाँ मूव करेंगे तो जो प्रेशर होगा वो किसकी वजह से होगा, ए कंपोनेंट की वजह से। ठीक है, और जब आप इन दोनों को ज्वाइन कर दोगे तो ये आपके पास टोटल प्रेशर आ जाएगा सॉल्यूशन का, which is equal to according to Dalton's law P A plus P B. ठीक है, और यहाँ पे जो प्रेशर था, अब देखिए ये आपका पी नॉट ए हो गया, ये आपका पी नॉट बी हो गया, लेकिन जब आप यहाँ से यहाँ मूव कर रहे थे तो ये प्रेशर आपका किसकी वजह से हो रहा था, जब आप यहाँ से ए से यहाँ जा रहे हो तो एक्स बी की वजह से हो रहा था ना। तो इसको आप लिख सकते हो दैट यहाँ पे पी ए जो है आपके पास वो P naught A into X A है, और जहाँ पे प्रेशर बी की वजह से है वो आपका P naught B into X B है।
So this is what is uh, given, uh, explained graphically about the Raoult's law. तो इस तरह से हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। अब देखिए जितने भी सॉल्यूशन Raoult's Law को ओबे करते हैं at all condition of temperature and pressure, जितने भी सॉल्यूशन Raoult's Law को ओबे करते हैं at all condition of temperature and pressure, मैं मेंशन कर रही हूँ ऑल कंडीशन, मतलब किसी भी टेम्परेचर किसी भी प्रेशर पे इस लॉ को, इस चीज़ को ओबे करते हैं, वो सारे के सारे solutions होते हैं हमारे पास Ideal Solutions. क्या होते हैं? Ideal Solutions. अब Ideal Solutions जो कब बनते हैं या इनकी क्या प्रॉपर्टी होती है? देखिए Ideal Solution का मतलब कि वो, जैसे कि मैंने आपको बताया, they obey this law at all condition of temperature and pressure. पहली प्रॉपर्टी तो इनकी ये हो गई। अब Ideal Solutions मतलब जो Raoult's Law ओबे करते हैं उनके अंदर एक खास बात होती है, मतलब इनके अंदर जो आपस में, जैसे ए और बी, अगर मैं बोलूँ ये मेरे पास Ideal Solution बन गया, तो ये जो ए कंपोनेंट है यहाँ पे ए ए के अंदर फोर्सेस होंगे, बी कंपोनेंट में बी बी में फोर्सेस होंगे, और जब आपने मिक्स किया तो नए फोर्सेस बन गए ए बी। तो यहाँ पे जो ये फोर्सेस हैं, जो ए ए के बीच में, बी बी के बीच में और ए बी के बीच में, इन फोर्सेस का जो स्ट्रेंथ है वो क्या रहता है? सेम। इन मतलब यहाँ पे फोर्सेस ना वीक हो रहे हैं ना स्ट्रांग हो रहे हैं। जो ए ए के इंट्रैक्शंस हैं, जो बी बी के इंट्रैक्शंस हैं और जो ए बी के इंट्रैक्शंस बने, दे आर टोटली सेम। ठीक है, और इसीलिए जब इनको हम मिक्स करते हैं तो यहाँ पे कोई हीट चेंज हमें नहीं दिखता। There is no heat change, neither heat is released nor heat is absorbed. क्योंकि देखिए हीट चेंजेस तभी दिखते हैं जब फोर्सेस वीक या फोर्सेस बनते हैं, ज़्यादा स्ट्रांग हो रहे हैं। यहाँ तो कोई फोर्स है ही नहीं, मतलब कोई फोर्सेस का जो स्ट्रेंथ है वो तो सेम रह रहा है। तो डेल्टा एच मिक्सिंग मतलब जब आप इनको मिक्स करोगे वो क्या रहेगा आपका? Zero. Even there will be no change in volume. Delta V mixing भी क्या रहेगा? जीरो, क्योंकि फोर्सेस ना कम हो रहे हैं ना ज़्यादा हो रहे हैं, ना स्ट्रांग हो रहे हैं ना वीक हो रहे हैं, इसलिए वॉल्यूम ना कम हो रहा है ना वॉल्यूम में चेंज, मतलब ज़्यादा हो रहा है, वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आ रहा। तो जितने भी Ideal Solutions होते हैं मतलब वो Raoult's Law को ओबे करते हैं। Raoult's Law को ओबे करने का मतलब है वो इस चीज़ को ओबे करते हैं, और उनमें उनको कैसे पहचानते हैं? उनके अंदर इंट्रैक्शंस सेम होते हैं, उनका property delta H mixing zero होता है, उनका डेल्टा वी मिक्सिंग भी जीरो होता है, और ये Raoult's Law ओबे करते हैं मतलब वो इस ग्राफ को ओबे करते हैं। ठीक है, अब ऐसे कौन से solutions हैं जो Ideal Solutions हैं? देखिए सारे के सारे solutions Ideal Solutions बिल्कुल नहीं है। They do not obey, mostly most of the आप कह सकते हो solutions, they do not obey Raoult's Law at all condition of temperature and pressure. So all the solutions are not Ideal Solutions. ये सारी करेक्टरिस्टिक्स हर सॉल्यूशन के पास नहीं है। तो कौन से solutions हैं, कुछ एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं तो जिन solutions के अंदर आपका फंक्शनल ग्रुप सेम आ जाएगा वहाँ पे स्ट्रेंथ फोर्सेस की सेम रहेगी, डेल्टा एच मिक्सिंग भी जीरो रहेगा, डेल्टा वी मिक्सिंग भी जीरो रहेगा और वो Raoult's Law को भी हर टेम्परेचर और प्रेशर वैल्यू पे ओबे करेंगे। For example we have let's say benzene and toluene, benzene and toluene, ये एक Ideal Solution बनाते हैं मिक्स करने पे। और एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ, like we have bromoethane and we have iodoethane, यहाँ पे भी जो है सेम ही तरह का फंक्शनल ग्रुप्स है, so they also form ideal solutions. Similarly if we take an example of bromobenzene and iodobenzene और क्लोरोबेंजीन, तो यहाँ पे भी उनका फंक्शनल ग्रुप बिल्कुल सेम है, राइट। सिमिलरली आप कोई भी सेम फंक्शनल ग्रुप वाले ले सकते हो, like we have ethane and propane. तो ये जो भी लिक्विड्स की बात करेंगे, मतलब आपने यहाँ पे लिक्विड कंसिडर करना है, जैसे not ethane and propane, like if you if you have ethanol and you have some other member of alcohol, तो वहाँ पे भी फंक्शनल ग्रुप सेम है, वो भी वॉलेटाइल लिक्विड्स होने चाहिए। So they will also obey this Raoult's Law and the delta H mixing will be zero, delta V mixing will be zero and even the strength of forces will be zero. तो उसको आप पूरा इसी ग्राफ से डिनोट कर सकते हो, ठीक है। तो सारे के सारे solutions जैसे मैंने आपको बताया, they are not ideal solutions, we do have non ideal solutions. So about non ideal solution we'll study in next video. तो अभी के लिए आप इसको पूरा अच्छे से तैयार करो कि Raoult's Law क्या होता है, कौन से solutions आइडियल होते हैं, कुछ एग्जाम्पल्स आप देखो, क्रॉस चेक करो, अपने माइंड में बनाओ और फिर उसको टेली करो कि आपने ठीक जा रहे हो आपके नहीं। So this is how actually the Raoult's Law is obeyed और ये graph is very very important, graph को आप अच्छे से पढ़ो। सो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, सी यू देन, बाय।